नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ही बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ। दोस्तों, आजकल सिर में दर्द की समस्या और माइग्रेन की समस्या से बहुत लोग पीड़ित हैं। महिलाओं में यह बीमारी अधिकतर देखी जाती है। आजकल तनावपूर्ण ज़िंदगी, भागदौड़ भरी ज़िंदगी और मिलावट की चीज़ों के खाने से सिर दर्द जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, जब हमें सिर दर्द होता है तो हम पहले एलोपैथिक इलाज करवाते हैं, पेन किलर खाते हैं, माइग्रेन जैसी समस्या हो जाती है। जब एलोपैथी में इसका इलाज नहीं होता तो फिर हम आखिर में आयुर्वेद की तरफ आते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद एक ऐसी पद्धति है जिसमें सभी रोगों का इलाज है और बहुत ही आसानी से बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। मैं आपको कुछ देसी नुस्खे बताऊंगा, उन्हें यदि आप अपनाएंगे तो आपकी सिर दर्द माइग्रेन की समस्या में आपको लाभ मिल सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेथी दाना ले लेंगे और एक गिलास पानी में आधा चम्मच मेथी दाने को रात को हम भिगो देंगे और रात भर ये भीगा रहेगा। सुबह हम इसको, इस मेथी दाने को निकाल करके इसे चबा चबा कर खा लेंगे और ये जो पानी है इसे हम ऊपर से पी लेंगे। दोस्तों, यदि आप लगभग 10 से 15 दिन इसका सेवन करते हैं तो इससे आपको लाभ मिलेगा और यदि आपको लाभ नहीं मिलता तो आप इसे और ज़्यादा दिन भी खा सकते हैं। दोस्तों, दूसरा तरीका यह है कि आप गाय का देसी घी ले लें और उसे रात को सोते समय, सोने से पहले एक एक बूंद नाक में डाल लें। कुछ दिनों के इस प्रयोग से आपको माइग्रेन की समस्या में लाभ मिलेगा। दोस्तों, लेकिन आप ये ध्यान रखें कि गाय का घी शुद्ध होना चाहिए और देसी गाय का होना चाहिए। दोस्तों, भैंस का घी नहीं होना चाहिए और जर्सी गाय का घी भी नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ और ध्यान रखें कि घी जो है मलाई वाला घी नहीं होना चाहिए। घी जो है, जो देसी तरीके से जो बनाया जाता है वह घी होना चाहिए।
दोस्तों, तीसरा तरीका जो है, आप गुलाब जल ले लें और एक चंदन की लकड़ी ले लें। गुलाब जल में चंदन को घिसें और उसे घिस करके अपने माथे पे लगाएं। कुछ दिन इसका तिलक लगाने से आपकी सिर दर्द माइग्रेन की समस्या ठीक हो सकती है। दोस्तों, एक तरीका और है, इसे पत्थर चटा कहा जाता है। आप इसके पत्ते तोड़ लें और इसे पीस करके इसका रस अपने सिर पे लगाएं। इसका रस सिर पे लगाने से आपको माइग्रेन की समस्या में लाभ हो सकता है। दोस्तों, एक तरीका और है, आप मेहंदी के पत्ते ले लें लगभग साढ़े सात सौ ग्राम और साढ़े सात सौ ग्राम उसके फल ले लें और लगभग ढाई सौ ग्राम उसकी छाल ले लें। और दोस्तों, चार लीटर पानी में और एक लीटर सरसों के तेल में इनको पकाएं और जब ये सब अच्छी तरीके से पक जाए, पानी पूरा जल जाए, सिर्फ तेल ही तेल बचे, इसे छान के रख लें और इसे अपने बालों पे लगाएं और अपने सिर में भी लगाएं। इससे आपके बाल भी मजबूत होंगे और आपकी ये सिर दर्द माइग्रेन की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आप इसमें खान पान का थोड़ा विशेष ध्यान रखें। सुबह उठ कर के आप गुनगुना पानी पिएं और हो सके तो शाम को भी आप पानी गुनगुना पानी पिए। और दोस्तों, अंकुरित आहार आप खाना शुरू कर दीजिए। इसमें आप चना ले सकते हैं, मूंग की दाल ले सकते हैं और मूंगफली के दाने ले सकते हैं। इन्हें आप रात को गला दें, सुबह एक कपड़े में लपेट के रख दें और ये अंकुरित जब हो जाएं तो फिर अगले दिन इन्हें आप खाना शुरू कर दें। दोस्तों, आप कुछ दिन इसका प्रयोग करके देखें, लगभग 10 से 15 दिन में इसका प्रयोग करेंगे आप तो आपको लाभ होगा। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी हो। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जय जय राम, जय श्री राम।